हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि किस तरह से आप विंडोज़ में हिंदी में काम करने के लिए ट्रांसलिटरेशन या फोनेटिक पद्धति का इस्तेमाल कर सकते हैं। मित्रों, फोनेटिक कीबोर्ड वो होता है जिसमें आप टाइप तो अंग्रेजी में ही करते हैं, लेकिन जो नतीजा है स्क्रीन पर वो हिंदी में उभरता है। तो आइए जानते हैं कि इसके लिए हमें विंडोज़ पर क्या करना होगा। दोस्तों, अपने सिस्टम में फोनेटिक तरीके से टाइप करने के लिए आपको एक टूल डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है इंडिक लैंग्वेज इनपुट टूल, और ये मिलता है माइक्रोसॉफ्ट की एक वेबसाइट जिसका नाम है bhashaindia.com। वहाँ पर इस वेबसाइट में आप सबसे अंत में जो एक लिंक दिया हुआ है डाउनलोड्स का, वहाँ जाइए और वहाँ सबसे ऊपर आपको एक सेक्शन दिखेगा जिसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट इंडिक लैंग्वेज इनपुट टूल। यहाँ पर हिंदी भाषा में जाइए और उसके सामने जो डाउनलोड लिखा हुआ है वहाँ से इस टूल को डाउनलोड कर लीजिए। ये चुटकियों में आपके सिस्टम में डाउनलोड हो जाएगा और डाउनलोड होने के बाद आप इसको रन करेंगे। आप सेव करके भी रन कर सकते हैं और सीधे भी रन कर सकते हैं। और जब आप इसको रन करेंगे तो ये सॉफ्टवेयर आपके सिस्टम में इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। ये कुछ ही पल लेगा आपके सिस्टम में इंस्टॉल होने के लिए। आपको एक दो बटन भर दबाने हैं और उसके बाद ये आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा। और ये टूल एक बार जब इंस्टॉल हो जाएगा तो आप बिल्कुल उसी तरह से काम कर सकेंगे जैसा कि आप चाहते हैं फोनेटिक पद्धति से। अब ये टूल देखिए यहाँ पर स्क्रीन पर डाउनलोड हो गया और इसके डाउनलोड होने के बाद आप अपनी टास्क बार में देखिए दाईं तरफ वहाँ पर इस टूल का नाम आ गया है माइक्रोसॉफ्ट इंडिक लैंग्वेज इनपुट टूल। इसको क्लिक कीजिए और आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जाइए और टाइप करना शुरू कर दीजिए अंग्रेजी में। जैसे ही आप टाइप करके स्पेस दबाएंगे तो अपने आप ही ये कैरेक्टर, ये जो अक्षर आपने लिखे ये हिंदी में कन्वर्ट हो जाएंगे। और साथ ही साथ आपको सुझाव भी दिए जाएंगे। अगर आपको जो टाइप होने वाला शब्द है वो आपके अनुकूल नहीं है तो आप सुझावों में से कोई भी शब्द चुन सकते हैं। तो मित्रों, इस तरह से आप अंग्रेज़ी में लिखते जाएंगे और हिंदी में टाइप होता चला जाएगा। तो ये इतना आसान है। तो इतनी ही आसान थी ये प्रक्रिया। धन्यवाद।